देखिए दोस्तों, आपने ms word के डॉक्यूमेंट में hyphenation टूल का तो यूज़ किया होगा अपने डॉक्यूमेंट में हाइफन इंसर्ट करने के लिए, लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल डिटेल में कि आप इस hyphenation टूल को बहुत ही इफेक्टिवली और बहुत ही प्रोफेशनल वे में कैसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपने हाइफन इंसर्ट करने हैं अपने ms word के डॉक्यूमेंट में तो आप उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से कैसे इंसर्ट कर सकते हैं ताकि आपका पेज का लेआउट भी प्रॉपरली यहाँ पे मेंटेन रहे और आपका बॉस भी आपसे यहाँ पे इंप्रेस हो जाए जब भी आप ms word में यहाँ पे कोई भी काम करें। तो दोस्तों देखिए पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर Subscrib बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो में सीखते हैं ms word के बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शन के बारे में, जो कि होता है आपका hyphenation. काफ़ी काम का टॉपिक है। तो जैसे कि आपको पता है यहाँ पे hyphenation का ऑप्शन कहाँ मिलता है, वो मिलता है आपको ms word के लेआउट के टैब में। लेआउट के टैब में आपको यहाँ पे hyphenation का ऑप्शन मिलता है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। फर्स्ट है नन का, सेकंड है ऑटोमेटिक, थर्ड मैनुअल और लास्ट है hyphenation ऑप्शन। सारे ऑप्शंस को हम डिटेल में जानेंगे और जानेंगे कि इन सारे ऑप्शंस का क्या क्या काम होता है। आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि hyphenation अगर आपने डॉक्यूमेंट में लगाना है, मतलब हाइफन अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में लगाना है तो वो आप कैसे लगाएंगे। जैसे कि देखिए एग्जांपल के तौर पे मैंने एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे टाइप किया है और अगर मैंने इसमें हाइफन लगाना है तो जस्ट मैं डॉक्यूमेंट के शुरू में या कहीं पर भी मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद लेआउट के टैब में जाकर hyphenation पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद मैं चल जाता हूं यहाँ पे ऑटोमेटिक। ऑटोमेटिक का मतलब ये हुआ कि जो ms word है वो खुद रिकॉग्नाइज करेगा कि आपके डॉक्यूमेंट में कितनी स्पेस चाहिए और कहाँ कहाँ हाइफन की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो जस्ट मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक पे क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे जो टाइटल है हमने लिखा है यहाँ पे भी ये हाइफनेट हो गया है और जो नीचे ऑप्शन है यहाँ पे जैसे डेस्कटॉप है, ठीक है, यहाँ पे डेस्कटॉप भी हाइफनेट हो गया है और नीचे भी आप देखेंगे कुछ और वर्ड्स आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट के हिसाब से हाइफनेट होते हुए दिख जाएंगे। मतलब ms word ने खुद रिकॉग्नाइज किया कि जो जो वर्ड्स हाइफनेट होने हैं वो वहाँ पे हाइफनेट हो जाएंगे और जो एक्स्ट्रा स्पेस है वो फिल आउट हो जाएगी ताकि जो आपके ms word के डॉक्यूमेंट की जो फॉर्मेटिंग है वो अच्छी दिखे। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट को हाइफनेट किया तो आप देखेंगे जो फर्स्ट लाइन है, जो आपका टाइटल है वो भी हाइफनेट हो गया है। लेकिन अगर आप चाहते हैं जो टाइटल है वो हाइफनेट ना हो या किसी पर्टिकुलर पैराग्राफ वो हाइफनेट ना हो तो वो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए आप एक छोटी सी सेटिंग कर सकते हैं ms word में। तो जस्ट मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, जो भी टाइटल मैं हाइफनेट करना नहीं चाहता वहाँ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे लेआउट में ही पैराग्राफ के यहाँ पे देखिए एक पॉपअप या डायलॉग बॉक्स मिलता है, आप इस पर क्लिक करिए, पैराग्राफ सेटिंग की विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप क्लिक करिए लाइंस और पेज ब्रेक्स में और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा don't hyphenate, आप इस पर क्लिक करिए और ओके प्रेस करिए। तो आप देखेंगे जो टाइटल है वो हाइफनेट नहीं हुआ और जो नीचे जो टेक्स्ट है देखिए ये वाला वो हाइफनेट हो गया है, मतलब नीचे वाला टेक्स्ट सारा हाइफनेट हो गया है। और ये वाला जो सेम विंडो है आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, मतलब आप जाइए होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पे स्टाइल्स का ऑप्शन मिलेगा।
स्टाइल्स का ऑप्शन मिलने के बाद आपको यहाँ पे देखिए इस स्टाइल पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद क्लिक करिए मॉडिफाई पे। मॉडिफाई पे क्लिक करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा आपको फॉर्मेट का, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे जाइए पैराग्राफ में, और again line and page breaks में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा don't hyphenate का। इस पर क्लिक करके जैसे आप ओके प्रेस करेंगे तो वो वाला जो लाइन है, मतलब वो जो टाइटल है या पैराग्राफ है, वो हाइफनेट नहीं होगा। तो इस ढंग से अगर आपने यहाँ पे कस्टमाइज फॉर्म में अगर हाइफनेट करना है या नहीं करना, तो इस ढंग से आप यहाँ पे ये वाली सेटिंग कर सकते हैं। आइए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ थर्ड ऑप्शन जो आपको लेआउट टैब में hyphenation में मिलता है, वो होता है आपका मैनुअल का। अब इसको समझाने से पहले सबसे पहले जो hyphenation हुई हुई है ना, इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। तो जस्ट मैं यहाँ पे शुरू में क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद hyphenation पे जाके नन पे क्लिक करता हूँ। अब जितना भी डॉक्यूमेंट है वो आपके हाइफनेट नहीं हुए हैं। अब मैंने यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट में हाइफनेट करने अपने मैनुअल तरीके से, मतलब जैसे मैं hyphenation करना चाहता हूँ वैसा हो। तो उसके लिए जैसे मैं यहाँ पे hyphenation पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करता हूँ यहाँ पे मैनुअल में। मैनुअल में क्लिक करने के बाद सबसे पहले पूछ रहा है आपसे ये डेस्कटॉप, ठीक है। यहाँ पे जैसे हमने लिखा है डी ई एस के, उसके बाद हाइफन आ रहा है और उसके बाद लिखा आ रहा है टॉप। तो जैसे कि आपको यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है कि आप इस टेक्स्ट को या इस वर्ड को हाइफनेट करना चाहते हैं या नहीं। तो अगर आप इसको येस करेंगे, ठीक है, तो ये वाला जो हाइफनेट हो जाएगा वो वाला वर्ड। और उस रंग से जो सेकंड वर्ड है आपको यहाँ पे दिखा रहा है डिवाइसेस का, मतलब डी ई, उसके बाद हाइफन है, उसके बाद यहाँ पे बाकी की स्पेलिंग है। और यहाँ पे आपको दो हाइफन दिखा रहे हैं, मतलब ये वाला और ये वाला। अब आप चाहते हैं यहाँ पे D E V I C एक साथ आ जाए और ई एस नीचे आ जाए हाइफन के बाद। तो जस्ट मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, ये वाला, और इसको मैं येस कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे ये वाला वर्ड जो डिवाइसेस का ही हाइफनेट हो गया उसी तरीके से जैसा हमने यहाँ पे किया था। इस रंग से आपका प्लेइंग का है, तो प्लेइंग में भी देखिए एक ही हाइफन डिस्प्ले हो रहा है, तो जस्ट मैं इसको येस कर लेता हूँ और आप देखेंगे आपकी hyphenation कंप्लीट हो गई है जैसा हम चाहते थे। अब दोस्तों इस रंग से यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन और फाइनल ऑप्शन होता है वो होता है आपका hyphenation ऑप्शन, मतलब कुछ और सेटिंग आप कर सकते हैं अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में हाइफन लगाना है। तो जस्ट आप इस hyphenation ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करिए, आपके सामने ये वाली विंडो ओपन हो जाएगी। और ये वाली विंडो ओपन होने के बाद सबसे पहले पूछ रहा है क्या कि ऑटोमेटिकली हाइफनेट डॉक्यूमेंट, मतलब जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे लिखेंगे वो अगर आप ऑटोमेटिकली हाइफनेट करना चाहते हैं तो आप इस पर टिक कर लीजिए। और जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे हाइफनेट वर्ड्स इन कैपिटल्स, मतलब अगर आपका वर्ड्स को कैपिटल लेटर्स में है, अगर आप उसको भी हाइफनेट करना चाहते हैं तो आप इस पर टिक रहने दीजिए, तो वाले वर्ड्स भी आपके हाइफनेट हो जाएंगे। और ये वाला जो आपका टेक्स्ट है देखिए ये डिसेबल्ड होगा क्योंकि जो वर्ड टू थाउजेंड सेवन वर्जन से ऊपर वाले ms word के वर्जन है ये hyphenation जोन आपका यहाँ पे डिसेबल रहता है, तो इस ऑप्शन को देखिए कोई काम नहीं आता। और जो नीचे होता है वो होता है आपका लिमिट कॉन्सिक्यूटिव hyphens टू। अब ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए नो लिमिट है। नो लिमिट का मतलब क्या हुआ कि जैसे कि देखिए ms word ने जब हाइफनेट किया या जब हम ऑटोमेटिक hyphenation करते हैं तो देखिए फर्स्ट वर्ड यहाँ पे हाइफनेट हुआ। कई बार क्या होता है कि नीचे भी आपका वर्ड हाइफनेट हो जाता है, उसके नीचे वाली लाइन या उसके नीचे वाली लाइन। तो देखिए कई बार ये काफ़ी अच्छा नहीं लगता कि हम चाहते हैं कि एक ही लाइन या दो लाइन आपके एक साथ हाइफनेट हो।
तो उसके लिए आप यहाँ पे लिमिट सेट कर सकते हैं अपने लाइनों की। जैसे कि अभी देखिए नो लिमिट है, अगर हम चाहते हैं यहाँ पे एक पैराग्राफ में एक ही लाइन यहाँ पे हाइफनेट हो या मल्टीपल कॉन्सिक्यूटिव लाइन हाइफनेट ना हो, तो यहाँ पे लिमिट में जैसे वन कर दूंगा तो आप देखेंगे ये फर्स्ट वाली लाइन ही हाइफनेट होगी, सेकंड लाइन आपकी हाइफनेट नहीं होगी। तो इस ढंग से आप यहाँ पे लिमिट कर सकते हैं कॉन्सिक्यूटिव hyphens, मतलब जो hyphens है वो कॉन्सिक्यूटिव वे में नहीं आएंगे, मतलब एक साथ नहीं आएंगे, एक लाइन छोड़ के एक लाइन आएंगे। अगर दो करेंगे तो दो लाइन छोड़ के दो लाइन आएंगे, मतलब जैसे भी आपको ms word को ठीक लगेगा जहाँ जहाँ हाइफन उसकी रिक्वायरमेंट होगी तो दो लाइन आपकी ज़रूर छोड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ पे हाइफन लगाएगा। तो ये कुछ सेटिंग है ms word के hyphenation की जो आप यूज़ कर सकते हैं अपने ms word के डॉक्यूमेंट में। और अगर आप कहीं कंप्यूटर क्लास में भी जाते हैं तो आपको ये वाली सेटिंग देखिए आपके टीचर या आपके जो मेंटर है वो आपको शायद ना बताएं, तो ये वाली सेटिंग ज़रूर याद कर लीजिए ताकि आप daily day to day use में ये वाली सेटिंग यूज़ करके अपना काम और भी आसानी से यहाँ पे कर पाए।